दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे ufo gaming के बारे में, जिसमें बहुत लोगों ने इन्वेस्टमेंट कर रखा है। जिन लोगों के पैसे फंसे पड़े हैं वो माइनस में जा रखा है, उनका पोर्टफोलियो वो क्या करे, आज की स्ट्रेटजी इसी के ऊपर है। और आपकी तीन हज़ार की इन्वेस्टमेंट एक लाख चालीस हज़ार कैसे बन जाती है। मान लीजिए अगर आपकी इन्वेस्टमेंट पहले से हुई रखी है दस हज़ार रुपये की, वो घट के तीन हज़ार हो जाती है, क्या आपके पास अभी भी चांसेस है कि वो पैसा रिकवर होने का और उसके बाद प्रॉफिट जनरेट करने का? तो आज की वीडियो इसी के ऊपर है। इसमें मैं आपको डिटेल में बताऊंगा चार्ट के हिसाब से कि जो सपोर्ट मैंने बनाई है वो किस लेवल पे बनाई है, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा कैंडल्स के बारे में। तो आपको बस इतना करना है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है। दोस्तों सुनने में तो काफ़ी अजीब लगता है कि यार कैसे तीन हज़ार रुपये हमारे एक लाख चालीस हज़ार रुपये बन जाएंगे जब मैं cryptocurrency में इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ। मेरा तो यार जब भी मैं पैसा डालता हूँ इस मार्केट में, मेरा तो हमेशा पैसा डाउन हो जाता है। मैक्सिमम लोगों के साथ यही दिक्कतें हैं कि वो कभी भी मार्केट में पैसा डालते हैं, पाँच परसेंट दस परसेंट मार्केट बढ़ती है, फिर से दोबारा से मार्केट बीस परसेंट गिर जाती है। देखिए जो लोग दो हज़ार इक्कीस में बुल रन के साथ बैठे हैं हमारे साथ, वो जानते हैं कि जब cryptocurrency मार्केट में बढ़ती है तो पचास गुना तक टोकन बढ़ जाते हैं। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ बीटीटी टोकन का। बीटीटी टोकन 0.01 डॉलर के आसपास था पिछले वर्जन का, और उसके बाद क्या हुआ दोस्तों, मार्केट में इतनी अच्छी धूम मची तो बीटीटी टोकन 0.60, 0.70 डॉलर तक के आसपास चला गया, यानी कि 70 गुना जो टोकन है वो केवल दो महीने के आसपास ही बढ़ गया। तो यहाँ पर पोटेंशियल इतना है cryptocurrency में। पर दोस्तों सबसे बड़ी प्रॉब्लम यहाँ पर यह है ना कि लोगों की साइकोलॉजी अभी चेंज हो गई है cryptocurrency को लेकर। बात करते हैं तो पिछले एक साल से लगातार मार्केट गिर रही है, तो लोगों के अंदर जो एक कॉन्फिडेंस था वो गिर चुका है। और cryptocurrency की अगर हम हिस्ट्री देखते हैं, 2017 की साइकिल हो, 2021 की साइकिल हो, उससे पहले 2016 में गिरावट आई, उसके 2020 में गिरावट आई, यानी कि जितने भी रिटेल इन्वेस्टर हैं सबको मार्केट से निकाल दिया, फिर उसके बाद साइकिल आती है। ठीक इसी तरह से 2023 में भी हो रहा है, जितने भी रिटेल इन्वेस्टर हैं सबको मार्केट से धीरे धीरे करके निकाल रहे हैं, फिर लास्ट में जो बचेगा पाँच से छः परसेंट वो अगली जो बुल रैली आएगी उसमें प्रॉफिट लेंगे। हम इसी चीज़ को टारगेट करते हैं कि हम अपने जो प्रॉफिट है उसको दो तरीके से देखते हैं, एक शॉर्ट टर्म में और एक है लॉन्ग टर्म में। आप क्या कर सकते हैं, देखिए अपने पोर्टफोलियो का केवल दस परसेंट ही मार्केट में लगाना है, crypto मार्केट में। अगर आपके पास सेविंग है तो सेविंग का पाँच से दस परसेंट आप इसमें लगा सकते हैं, क्योंकि हाईली वोलेटाइल है, बहुत ही रिस्की है, पैसा जीरो भी हो सकता है। तो जीरो हो सकता है, इस चीज़ को अपने दिमाग में रख के इसके अंदर इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। तो हम देख लेते हैं शॉर्ट टर्म में हमारा क्या प्रॉफिट बन सकता है। शॉर्ट टर्म का मतलब ये होगा कि एक ऐसे लेवल पे जहां पर हम इस महीने अगर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमारे पास मंथ एंड में कुछ ना कुछ प्रॉफिट निकल के आए। ऐसा नहीं क्या नाम कि यार आज हमने लगाया और एक साल के लिए हम बैठ गए और हम हमने भूल ही गए। हमको क्या चाहिए, हमको डेली बेसिस के हिसाब से भी प्रॉफिट चाहिए और हमको लॉन्ग टर्म में चाहिए। तो दो तरीके से आप अपना पोर्टफोलियो बना सकते हैं। एक आप ऐप में लॉन्ग टाइम के लिए बनाएं, अच्छे अच्छे टोकन को रखना है, उसके लिए पोर्टफोलियो आपको चाहिए होगा। तो पोर्टफोलियो के लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, एक बढ़िया सा पोर्टफोलियो आपके लिए तैयार करूंगा। आपको बस इतना करना है, चैनल को यहाँ पर सब्सक्राइब करना है, कमेंट करके ज़रूर बताना है कि आपको वीडियो कैसी लगी है, और अगर किसी चीज़ के ऊपर आपको जानना है उसके बारे में भी मैं आपको बताऊँगा। कोई भी टोकन है उसके बारे में जस्ट आपको कमेंट करनी है, ठीक है। हमारा शॉर्ट टर्म टारगेट देखते हैं, हमारा जो टारगेट है वो यहाँ पर रहेगा zero point zero zero two seven dollar के आसपास। तो हमारी एंट्री होती है zero point zero zero one nine dollar. अभी जो मार्केट जब मैं वीडियो बना रहा हूँ उस समय ये रेट चल रहा है, जब आप देख रहे होंगे क्या पता इससे ऊपर हो, क्या पता इससे नीचे हो, बट हमारा स्टॉप लॉस रहेगा zero point zero zero eight dollar, यानी कि हमारा जो स्टॉप लॉस है यहाँ से पंद्रह से बीस परसेंट का हमारा हमने रिस्क ले लिया। उसके बाद हम अपना पहला टारगेट देते हैं, पहला टारगेट है हमारा बारह परसेंट का। अगला जो टारगेट है वो यहाँ से ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट का है, और उससे नेक्स्ट जो टारगेट है वो आप देखेंगे डबल से भी ऊपर का है। हमारा शॉर्ट टाइम में इतना प्रॉफिट आ जाता है। मान लेते हैं कि मैंने जो आपको सपोर्ट बताई है, जो मैंने स्टॉप लॉस बताया है, वो किस बेसिस के ऊपर मैंने तैयार करा है, चार्ट में किस तरह से आपको चीज़ें समझनी है। आपको जस्ट क्या करना है, ट्रेडिंग व्यू ऐप को खोलना है, ये वेब पेज है, इसको ओपन कीजिएगा और यहाँ पर सर्च करना है ufo, ठीक है। ufo आप सर्च करेंगे, ufo USDT KuCoin वाला आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने ये चार्ट खुल जाएगा, ठीक है। अब आप देखेंगे इस लेवल से लगातार ये नीचे गिर रहा है, कंटिन्यू यहाँ से नीचे गिर रहा है। फिर यहाँ पर क्या हुआ, थोड़ा सा पंप हुआ, बट फिर ये नीचे गिर गया, ठीक है। अब हम जान लेते हैं कि हमको सपोर्ट कैसे देखनी है। आप ये वाला लेवल देख रहे हैं, zero point zero zero eight dollar के आसपास का ये लेवल है। ये देखिए, ये मैंने स्टॉप लॉस दिया है, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ ये चीज़ कि ये वाला हमारा जो लेवल है इसको मैंने स्टॉप लॉस दिया है, ये वाला। मतलब हो क्या रहा है, बार बार इस लेवल को तोड़ नहीं रहा है और इससे नीचे बार बार आ रहा है। ये देखेंगे ये वाला जो लेवल है इसका हमारा स्टॉप लॉस हो गया। अब इसमें सिंपली आपको ये चीज़ें जानने की ज़रूरत है। अगर मैं यहाँ से बाइंग करता हूँ, ठीक है, मेरा यहाँ से ये बाइंग हो जाती है और ये वाला देखिए, ये देखिए, ये चीज़ें दोस्तों धीरे धीरे आपको समझ में आएगी कि किस तरह से चीज़ें करनी है, और मैं आपको सब कुछ डिटेल में बता दूंगा कि किस तरह से आपको चीज़ मैनेज करनी है। मेरा जो स्टॉप लॉस हो गया वो देखें कितना सा स्टॉप लॉस है, ये वाला जो मेरा केवल इतना सा स्टॉप लॉस है ये वाला लेवल का, और मेरा प्रॉफिट देखिए कितना निकल के आता है। तो मेरा पहला टारगेट ये हो गया, दूसरा टारगेट मेरा ये हो गया। इस तरह से हमने टारगेट निकाला है। अगर हम लॉन्ग टाइम में आते हैं तो लॉन्ग टाइम में आप देख सकते हैं लॉन्ग टाइम में हमको प्रॉफिट कितना मिल रहा है, तीस हज़ार से एक लाख चालीस हज़ार। तो इसी तरह से आपको चीज़ें करनी है, इसी तरह से चीज़ें आपको मेंटेन करनी है और इसी तरह से आपको स्टॉप लॉस बनाने हैं, इसी तरह से रेजिस्टेंस का पता करना है। दोस्तों धीरे धीरे आपको चीज़ें समझ में आएगी, सब कुछ मैं वीडियो में आपको बता दूंगा। जस्ट आपको इतना करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और एक कमेंट जरूर करना है।